तो hello and welcome to my channel R A trick में। तो दोस्तों, अगर आपके भी whatsapp से कोई भी फ़ोटो या डॉक्यूमेंट या कोई भी वीडियो जब आप डाउनलोड करने जाते हैं लेकिन दोस्तों वो आपके गैलरी में नहीं आ पाती है, तो इस वीडियो में मैं आपको इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताऊंगा। तो दोस्तों whatsapp फ़ोटो और वीडियो गैलरी में नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर whatsapp को ओपन करना है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर कुछ प्रूफ दिखा देता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर मैं whatsapp को ओपन किया हूँ एंड यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर मैं एक चैट को ओपन कर चुका हूँ एंड यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सारे फ़ोटो वीडियो डॉक्यूमेंट यहाँ पर आ चुका है। लेकिन दोस्तों इस फ़ोटो और इस वीडियो को यहाँ पर मैं डाउनलोड करता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ये डाउनलोड हो चुका है, इसको भी डाउनलोड कर लिया हूँ, देख सकते हैं। अब मैं आपको यहाँ से बैक करता हूँ एंड यहाँ पर मैं गैलरी को ओपन करता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मेरे गैलरी में यहाँ पर एक भी फ़ोटो और एक भी वीडियो नहीं है, देख सकते हैं। लेकिन मैं फ़ोटो और वीडियो को मैं डाउनलोड किया हूँ लेकिन वो मेरे गैलरी में नहीं आया है, देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करके बता देता हूँ प्रूफ के साथ। तो whatsapp फ़ोटो और वीडियो गैलरी में नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर whatsapp को ओपन करना है। और दोस्तों जब आप whatsapp को ओपन करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको राइट साइड में सबसे टॉप में यहाँ पर आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है। तो थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से आपको यहाँ पर सबसे नीचे में यहाँ पर आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो सेटिंग पर क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारे यहाँ पर ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको फोर नंबर में एक सेटिंग मिलेगा चैट नाम से, देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इसी चैट वाले सेटिंग पर आपको क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएगा, देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर चैट सेटिंग के नीचे में यहाँ पर आपको मिलेगा मीडिया विजिबिलिटी, तो यहाँ पर क्लिक करके आपको इसे इनेबल करना है। दोस्तों अगर आपके whatsapp पर ये सेटिंग ऑफ रहेगा तो सबसे पहले आपको इस सेटिंग को इनेबल करना है और उसके बाद आप यहाँ से बैक आएंगे और बैक आने के बाद फिर से आप यहाँ पर नीचे की तरफ यहाँ पर स्टोरेज एंड डाटा पर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाएगा व्हेन यूजिंग मोबाइल डाटा, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको देख लेना है कि यहाँ पर आपका फ़ोटो ऑडियो वीडियो डॉक्यूमेंट ये सभी ऑल टू ऑल यहाँ पर टिक है या नहीं। अगर टिक नहीं है तो सबसे पहले आप यहाँ पर टिक कर लेंगे, उसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे।
और इतना सेटिंग करने के बाद दोस्तों अब आप यहाँ पर कोई सा भी फ़ोटो या कोई सा भी वीडियो को आप डाउनलोड करेंगे तो वो आपके गैलरी में आ जाएगा। मैं आपको यहाँ पर अब दिखाता हूँ एक फ़ोटो और वीडियो को डाउनलोड करके। तो यहाँ पर दोस्तों मैं फिर से इस फ़ोटो को और इस वीडियो को यहाँ पर मैं डाउनलोड कर लेता हूँ, देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों अब मैं आपको यहाँ से गैलरी को ओपन करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों फिर से मैं गैलरी को ओपन करता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ये फ़ोटो यहाँ पर मेरे गैलरी में आ चुका है। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ये वीडियो को मैं डाउनलोड किया हूँ, वो वीडियो यहाँ पर आ चुका है, देख सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों whatsapp photo video gallery में डाउनलोड प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं।